कैसे हैं आप सब आज बनाने वाले हूं मठी, इसके लिए मैंने लिया है मैदा, एक पासा नामक, स्वाद अनुसार, रिफाइंड ओयल, यह जवाइन है, लगड के ऐसे डालेंगे, फिर इसको मिक्स करेंगे, दोनों हाथों से इसे मिला लेंगे इसको, इसका डू तैयार करे तरह थोड़ा-थोड़ा पानी डाल को, रख दे रहें दो मिनट के लिए, अब इसके लिए हमें लोगा चोटी-चोटी तोड़ लेनी है, इस तरह से, अब इसको हम बेलेंगे, लोग कैसे बनाते हैं कमेंट करके जरूर बताना बुझे तो इसी तर ऐसे बनाना आता है यह देखिए अब मैं इसको पत प्रेंस हमारे वीडियो को लाइक कर दिया करें अब सब्सक्राइब भी कर दिया करें सपोर्ट करते रहेंगे तो हम भी लगे रहेंगे काम करने में इस कि लिए आप थोड़ी सी सायता करिए हमारी तक हम आपको मठी बना के दिखाते हैं इसको हम इस तरह से इस तरह से हम रूल करेंगे सिप숙ी करेंगे इसको इस तरह से ईוס फटरुर mocता तार करेंगे इससे थोड़ा क्या होगा आसानी से और जल्दी में मठी बनके क्या हो रहा है तयार हो जाएंगी तो है ऐसे थोड़ी नहीं है अब प्रेंस इसको क्या करेंगे हम इस तरह से कट कर लेंगे है कि इस तरए से कट भी नहीं रही है प्रेंस चाकू में साइन नहीं है तो इसलिए कटने में दिक्त वो रही है आप लोग देख रहे होंगे और हम इस तरह से मठी बनाते हैं अब ये हमारी छोटी छोटी बॉल्स हो गई हैं इनको हम इधर रख ले रहे हैं और इनको हमें इस तरह से दबा के इस तरह से इनको भेलेंगे अब बनाएंगे काफी अच्छे रेडी कर लिया है अब उन जलाएंगे गेस रखेंगे कड़ाई और डालेंगे तेल इस सारी मठ्रियों को तर लेंगे हो गई है अब डालेंगे मठ्रियों को एक एक करके प्रस जितनी एक बार में आ जाएं उतनी ही डालना वाके दुबारा से तलेंगे अब उलेट उलेट के पकाते रहेंगे जब तक गोल्डन ना हो जाए हलकी देखे प्रस कितनी अच्छी मठ्रियों बनके तयार हुए है यह देखो पक के तयार हो गई है प्रस कितनी अच्छी दिख रही है अब उनको पलेट में निकाल लेंगे यह देखे और आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हो तो प्रस हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें हमें सपोर्ट करें आपके सपोर्ट की हमें बहुत जरूरत है और वहारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद